मित्रो ये है आक अकवा मदार का पौधा ये देख ले तो कभी-कभी दातों में कीड़ा लग जाने से दातों में कीड़ा लग जाने से दात खोकला हो जाता है और उसमें दर्द होता है कभी-कभी राच में भी हो सकता है दिन में भी हो सकता है तो ये देख लेए ये है आक अकवा मदार इसके पत्ते को तोड़कर इस में इस रुई में पांच पूंद भेवल हैं और इस में मिला लें शहद यह है शहद की दो-चार बूंदे मिला के और अकववा के दूद का देखें आपको दिखाता हूँ अकववा का दूद कैसा होता है यह देखें देखिए यह अकववा का दूद आपको अब गिरना है तो इसकी पांच पूंद ले लें और इसमें पांच पूंद शहद मिलाके और रुई पर लगा लें और उसको जहां पर भी दर्द हो रहा है दाट में या दाड में उसमें दबा लें तो पांच मिनट के इस प्रियोग से दाट दर्द भेंकर से भेंकर दाट दर्द ठीक हो जाएगा मित्रो एक बार फिर मैं दुबारा बता रहा हूँ यह है आक अगुगा मदार इसका एक पत्ता तोड़के ऐसा दूद निकलेगा जैसा इसमें निकल लाए और इसकी पांच बूंद इस रुई पर डालने और पांच बूंद सहट दोनों को मिलाकर रुई में लगा लगके और जहां पर भी किरा दाड में दूद हो रहा है किरा काट रहा है तो उसको उसमें बहर देए या दाड दबा दें तो पांच मिनड के अंदर किरा मर जाएगा और दांट का दूद एकदम ठीक हो जाएगा यह सीधा सादा सरल उपाय है इसे एक बार आवस्त करके देखें इसी के साथ अगर मेरा ये चैनल आपको अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब कर दें और अपने मित्रों को शेर करना ना भूलें इसी के साथ नमस्कार नेत्रपाल दुरकादास कुछ वाहा कल्याँ